सो हे फ्रेंड्स, कैसे हो आप सभी लोग? I hope कि यार आप सभी बढ़िया होंगे। सो गाइस, आज के इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं अपकमिंग अपडेट यानी कि O B thirty three update के चेंजेस के बारे में कि अपडेट के बाद आपको कौन से गन के अंदर चेंजेस देखने को मिलेंगे, किसको बफ किया जाएगा, किसको नर्फ किया जाएगा, कौन से कैरेक्टर के अंदर चेंजेस देखने को मिलेंगे। आज के इस वीडियो के अंदर हम सब कुछ बात करने वाले हैं, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना। तो मेरा नाम है विशाल, आप देख रहे हैं white spirit gaming YouTube channel. तो चलिए वीडियो को अब स्टार्ट करते हैं। सो गाइस, आने वाले अपडेट के अंदर ना आपको कुछ गन्स और कुछ कैरेक्टर के अंदर भाई इतने भयंकर भयंकर चेंजेस देखने को मिलेंगे, जिसको जानने के बाद भाई आपको मजा ही आ जाएगा। लेकिन भाई अगर आप चैनल पे पहली बार आ रहे हो तो चैनल को भाई सब्सक्राइब कर देना और वीडियो अगर आपको पसंद आता है तो भाई वीडियो को लाइक एंड शेयर भी कर देना।
भाई ने बोला करने का तो करने का।
सो गाइस, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं गन्स के बारे में कि किस गन को नर्फ किया जाएगा और किस गन को बफ किया जाएगा। उसके बाद हम बात करेंगे कैरेक्टर्स के बारे में। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं गाइस स्कार के बारे में। तो भाई स्कार के अंदर 5% डैमेज इंक्रीज किया जाएगा अपडेट के बाद, और साथ ही में जो एक्सएम एट और ऑग है उसके अंदर भी आपको बफ देखने को मिलेगा, लेकिन कौन से एट्रीब्यूट के अंदर देखने को मिलेगा वो अभी तक बताया नहीं गया है। लेकिन स्कार के अंदर आपको 5% डैमेज इंक्रीज देखने को मिलेगा अपडेट के बाद। तो इसके बाद अगर हम बात करें एम पी फोर्टी के बारे में, तो भाई एम पी फोर्टी के अंदर सबसे पहले स्टेबिलिटी को पंद्रह परसेंट इंक्रीज किया जाएगा, मूवमेंट स्पीड को बढ़ाया जाएगा, मतलब जब भी आप गन पकड़कर दौड़ते हो तो उसका पंद्रह परसेंट स्पीड बढ़ाया जाएगा। और मूवमेंट स्पीड व्हेन फायरिंग, मतलब जब भी फायरिंग करते करते आप मूव करते हो ना तो उसका स्पीड भी दस परसेंट इंक्रीज किया जाएगा। तो यहाँ पे भाई एम पी फोर्टी के अंदर जो पंद्रह परसेंट स्टेबिलिटी ऐड किया जाएगा ना, वो इस गन को काफी बढ़िया बनाने वाला है दोबारा से, क्योंकि अभी के टाइम पे बंदे एम पी फोर्टी उतना प्रेफर नहीं करते हैं। उसके बदले U M P, M P five X, M P five, उसके बाद मैक टेन, ये गन्स प्रेफर करते हैं, लेकिन एम पी फोर्टी को ज़्यादा बंदे यूज़ नहीं करते। लेकिन अपडेट के बाद दोबारा से मेरे ख्याल से एम पी फोर्टी यूज़ होने वाला है। तो एम पी फोर्टी का जो भाई सबसे तगड़ा कॉम्पिटिटर है शॉर्ट रेंज के अंदर एस एम जी में, वो है गाइस यू एम पी, जिसको भाई नर्फ किया जाएगा अपडेट के बाद। इसका जो अफेक्टिव रेंज है उसको तीन परसेंट माइनस किया जाएगा। मूवमेंट स्पीड व्हेन फायरिंग, मतलब वही बात, जब भी आप फायरिंग करते करते मूवमेंट करते हो तो उसका स्पीड दस परसेंट माइनस किया जाएगा और स्टेबिलिटी को भाई सात परसेंट माइनस किया जा रहा है। तो भाई अपडेट के बाद यू एम पी का यूज़ बहुत ज़्यादा कम होने वाला है, क्योंकि भाई अफेक्टिव रेंज और स्टेबिलिटी को माइनस किया जा रहा है यू एम पी के अंदर, जो कि मेरे ख्याल से यार बहुत बुरी बात है यू एम पी लवर्स के लिए।
बुरा लगता है भाई, आप लोग भी जानते हो।
तो बेसिकली भाई होने क्या वाला है, जो सबसे पहले बंदे एम पी फोर्टी यूज़ करते थे वो यू एम पी में शिफ्ट हुए, अब वो बंदे दोबारा से एम पी फोर्टी में आने वाला है। तो भाई पता नहीं गरेना वाले ये क्यों करते हैं कि हर अपडेट के बाद गन्स के अंदर चेंजेस कर देते हैं, जो कि यार मेरे ख्याल से नहीं करना चाहिए यार। नहीं क्या मतलब कि यू एम पी के इंक्यूबेटर से पैसे छाप लिए, अब एम पी फोर्टी के स्किन से छापेंगे, भाई ऐसे मत बोलो यार। अब खैर भाई चेंजेस कर रहे हैं तो करने तो भाई हमें क्या, हम क्या ही बोल सकते हैं इसमें। लेकिन भाई चेंजेस की बात चल रही है और उसमें एम एटीन एटी सेवन आए तो भाई ऐसा नहीं हो सकता। इस बार भी एम एटीन एटी सेवन के अंदर चेंजेस देखने को मिलेंगे। भाई पता नहीं है गरेना वाले इसका पीछा कब छोड़ेंगे। तो देखो भाई इसका जो इफेक्टिव रेंज है उसको बारह परसेंट माइनस किया जाएगा, डैमेज को आठ परसेंट इंक्रीज किया जाएगा और मूवमेंट स्पीड को पाँच परसेंट इंक्रीज किया जाएगा। तो भाई कुल मिलाकर बात इतनी है कि जो एम एटीन एटी सेवन है वो शॉर्ट गन है, इसलिए भाई उसका रेंज कम कर दिया, डैमेज बढ़ा दिया, जिससे भाई शॉर्ट रेंज के अंदर इसका यूज़ किया जाए और मीडियम रेंज के अंदर इसका यूज़ ना किया जाए। नहीं क्या मतलब कि भाई एम एटीन एटी सेवन का डबल रेंज वाला स्किन आने वाला है।
ये गड़बड़ है बाबा।
तो बेसिकली भाई अपडेट के बाद आपको यही कुछ चेंजेस देखने को मिलेगा गन्स के अंदर। तो अब अगर मैं बात करूं कैरेक्टर्स के बारे में, तो कैरेक्टर के अंदर जो हमारा कैंटा कैरेक्टर है, हाँ वही सस्ता क्रोनो शील्ड वाला कैरेक्टर, वो आने वाला अपडेट के बाद आपको देखने को मिल जाएगा। और साथ ही में a124 के अंदर बहुत बढ़िया बफ देखने को मिलेगा। अब एग्जैक्टली हमें ये नहीं पता कि भाई वो a124 के अंदर चेंजेस होगा या फिर डिफरेंट कैरेक्टर होगा, लेकिन भाई एबिलिटी काफ़ी ज़्यादा ओपी होने वाला है कि भाई जब भी आप उसका स्किल यूज़ करेंगे तो आप सामने वाले एनिमी का जो एक्टिव स्किल है ना उसको कुछ देर के लिए ब्लॉक कर सकते हो। मतलब सामने वाला जो एनिमी होगा वो अपना एक्टिव स्किल यूज नहीं कर पाएगा, जो कि लिटरली गाइस काफी ज्यादा अमेजिंग स्किल है। अब इसके बाद जो हमारी स्टेफी है उसके अंदर भी गाइस एक काफी ज्यादा बड़ा वाला बफ आने वाला है और इसके लिए मैंने सेपरेट वीडियो बना रखा है जिसके अंदर मैंने स्टेफी को क्रोनो के साथ कंपेयर कर रखा है, तो वो वीडियो आप देख सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगा। और इसके अलावा जो हमारा क्रोनो है, स्काइलर है, आलोक है, वुकोंग है, के है, इनके अंदर कोई भी चेंजेस आपको अपडेट के बाद देखने को नहीं मिलेगा। कोई भी मतलब किसी के भी अंदर कोई भी चेंजेस आपको अभी तक एडवांस सर्वर के अंदर देखने को नहीं मिलता है। फ्यूचर में मिल सकता है लेकिन चांसेस बहुत ज़्यादा कम है। तो यही था गाइस आज का ये छोटा सा वीडियो जिसके अंदर मैंने आपको गन्स के चेंजेस और कैरेक्टर के चेंजेस के बारे में बता दिया। तो भाई अगर आपको ये शॉर्ट वीडियो पसंद आया हो, इन्फॉर्मेटिव लगा तो वीडियो को लाइक एंड शेयर कर देना। चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके साइड में जो बेल आइकन आएगा उसको प्रेस करके ऑल पे प्रेस कर देना हमारे ऐसे वीडियोस का नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए।